लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए tv1india को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।
नमस्कार, tv1india के फेस टू फेस कार्यक्रम में आपका स्वागत है। महाराष्ट्र चुनाव प्रचार के दिन अब खत्म हो गए हैं, दो दिन बाद मतदान होने वाले हैं। अभी हमारे साथ मौजूद हैं ऐरोली के पूर्व विधायक संदीप नाईक जी। सर, स्वागत है आपका। आ, सर, हम आपसे जानना चाहेंगे कि आपने इस बार अपनी सीट अपने पिताजी को सौंप दी है, आपको लोग श्रवण कुमार के नाम से जानने लगे हैं। आ, क्या बताना चाहेंगे कि जनता में इसका कितना असर दिख रहा है, आपको विकास कार्यों में इसका कितना फ़ायदा मिलता नजर आ रहा है?
देखिए कि मैं समाज नीति में आया, राजनीति में आया तो मुझे प्रेरणा मिली वो आदरणीय गणेश जी नाईक साहब के माध्यम से मिली। 2009 में जो बेलापुर विधानसभा क्षेत्र, जिसमें बेलापुर, ऐरोली, मुंब्रा कौसा, ओवळा माजिवड़ा और मीरा भाईंदर, इतना बड़ा इलाका था और उस समय का सबसे बड़ा विधानसभा का क्षेत्र करके बेलापुर मतदार संघ कहा जाता था। 2009 में उसकी स्प्लिट हुई, डिम लिमिटेशंस में 5 मतदार संघ बने और उसमें बेलापुर से आदरणीय गणेश जी नाईक साहब और ऐरोली से चुनाव लड़ने का मौका आदरणीय गणेश जी नाईक साहब के आशीर्वाद से मुझे मिला और लगातार 10 साल इस विधान क्षेत्र सभा का काम मैं करते रहा। और इस समय ऐसी स्थिति आई कि नवी मुंबई के सभी लोग, मेरे कार्यकर्ता और ख़ास करके मैं खुद चाहता था कि आदरणीय गणेश जी नाईक साहब विधानसभा निवडणूक खुद लड़े। और ऐसे समय में कार्यकर्ता, हमारे साथ काम करने वाले प्रमुख पदाधिकारी, इनकी सबकी धारणा हुई और हम लोगों ने सबने कहा कि आदरणीय नाईक साहब आपने ही ऐरोली विधानसभा से चुनाव लड़ना चाहिए। उन्होंने मुझे कहा कि मेरी राजनीति अभी 20% बाकी है, आपकी राजनीति की शुरुआत है तो आप लड़ो। तो मैंने कहा कि ऐसे हो गए तो हम, मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा। और फिर उन्होंने हमारे सबकी भावना का सम्मान किया और आज आदरणीय गणेश जी नाईक साहब ऐरोली से विधानसभा चुनाव लड़ रहे। आप लोगों ने अलग-अलग उपमाएं मुझे दी, किन लोगों ने कहा कि आपने त्याग किया, लेकिन मैं ऐसे समझता हूँ कि एज अ कार्यकर्ता की भूमिका में जाऊँगा तो ये मेरा कर्तव्य था कि जिनकी राजनीति की 50 साल उन्होंने समाज नीति में और राजनीति में दिए हैं, इस सभी इलाके के बेलापुर, ठाणे जिला, महाराष्ट्र, अलग-अलग जगहों पे लोगों के सुख दुख में जाना और हमारे नवी मुंबई शहर में अच्छे प्रकल्प लाना, लोगों को समझना। आज पूरे राज्य में, पूरे देश में, विदेश में भी नवी मुंबई का नाम है, उसका फाउंडेशन ले करने का काम आदरणीय गणेश जी नाईक साहब के माध्यम से हुआ है। और ये मैं खुद को आज भाग्यवान समझता हूँ कि आज कार्यकर्ता के माध्यम से सोचे तो मेरे कर्तव्य का पालन मैंने आज किया है। और पिता पुत्र ये रिश्ते को हम लोग देखें तो मैं खुद को मैं भाग्यवान समझता हूँ कि हर इंसान के ऊपर अपने माता पिता के ऋण होते हैं और हर एक को मौका नहीं मिलता है कि इस ऋण को फेरने का थोड़ा सा मौका मिले। तो मुझे थोड़ा सा मौका मिला है ऐसा मैं समझता हूँ। और मुझे विश्वास है कि जिस तरीके से आदरणीय नाइक साहब ने मुझे ये मतदार संघ सौंपा था और उनकी ही विचारधारा को लेके जो 10 साल मैंने काम किया, आने वाले समय में और अच्छा काम सभी के माध्यम से इस शहर के लिए होगा, ऐसा मेरा विश्वास है। जिस धारणा से हम लोगों ने भारतीय जनता पार्टी में हम लोगों ने एंट्री की, देश में जिस तरीके से माननीय प्रधानमंत्री जी नरेंद्र जी मोदी निर्णय कर रहे हैं, एक आत्मविश्वास लोगों में आ रहा है, युवकों में आ रहा है और हमारे देश का नावलौकिक सिर्फ देश में नहीं विदेश में भी फैल रहा है।
जी।
तो उनमें विश्वास है कि अच्छे निर्णय शहर में देश में लिए जा सकते हैं और मैं आज खुश हूँ कि आदरणीय गणेश जी नाइक साहब के लिए काम करने का मौका मुझे मिल रहा है।
जी सर, हमें हम आपसे यही जानना चाहेंगे कि 10 साल आप एनसीपी से यहाँ विधायक रहे इस सीट से और चुनाव से एन पहले आपने पार्टी बदल ली, पार्टी बदलने की ज़रूरत आखिर क्यों पड़ी आपको?
देखिए कि 10 साल इस क्षेत्र में काम करते समय 5 साल का ये जो कालावधि था, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री देवेंद्र जी फडणवीस साहब जिस गति से और जिस अभ्यास से और पॉजिटिविटी से इशू को समझ रहे हैं और सिर्फ समझ नहीं रहे, उसके ऊपर समाधान भी कर रहे हैं, तो उनका काम देखते हुए विधानसभा में जब भी अलग-अलग आयोगों के माध्यम से डिबेट्स हुए, एल ए क्यूज हुए, क्वेश्चन आवर्स हुए, तो उनका पॉजिटिव एटीट्यूड टुवर्ड्स डेवलपमेंट और टुवर्ड्स सिटी और इशू समझने की उनकी कैपेसिटी ये मुझे भाई है। और मुझे ऐसा विश्वास है कि मुझे काम करना है तो उसको सही में जस्टिस देने के लिए, हमारे शहर के प्रोग्रेस के लिए हमें प्रोग्रेस के विचारधारा के साथ जाना ज़रूरी है। और इसी समय शहर का हित देखते हुए हमारे जो कार्यकर्ताओं की जो इच्छा थी वो समझते हम लोगों ने भारतीय जनता पार्टी में प्रवेश किया।
जी, पाँच सालों में आगे आने वाले चुनाव में आप जीत जाते हैं तो पाँच सालों में आपने विकास के क्या-क्या लक्ष्य रखे हैं?
देखिए कि आज 10 साल में आदरणीय नाइक साहब ने दी हुई जवाबदारी अच्छी तरीके से पार करने का प्रयास मैंने किया है। इंफ्रास्ट्रक्चर हो, एजुकेशन हो, इन्वायरमेंट हो, हेल्थ हो, और हमारे शहर का रिप्रेजेंटेशन जो विधानसभा में जाना है, जो इश्यूज़ विधानसभा में रेज करने के बाद में, डिमांड रखने के बाद में जो बजट हमारे सिटी के लिए अलोकेट करने की ज़रूरत थी, वो काफ़ी हद तक लाने में हम सक्सेसफुल रहे हैं। और आने वाले समय में ये निर्णय मैंने लिया है, मेरे साथ मेरे कार्यकर्ताओं ने लिया और सबसे बड़ी बात है कि ये निर्णय आदरणीय गणेश जी नाइक साहब ने लिया है, जो जिनके फॉलोअर्स नवी मुंबई में, थाने डिस्ट्रिक्ट में है, पूरे महाराष्ट्र में है। तो हमारी इच्छा यही थी कि नवी मुंबई का अच्छा विकास हो, शहर हो, गांव हो, स्लम इलाका हो, कॉम्प्लिकेटेड डिफ़िकल्ट इश्यूज़ है, लेकिन अब सभी सभी लोगों को सुन के उसमें हर एक सब्जेक्ट में जो एक्सपर्ट्स हैं उनको समझ के हर पार्टी के लोगों को अगर कॉन्फिडेंस मिले तो हम लोग सभी शहर के इशू को अच्छे तरीके से एड्रेस कर सकते, सॉल्व कर सकते हैं। और ये पाँच साल का एजेंडा ही है, ये पाँच साल नवी मुंबई के हर नागरिक के लिए, नवी मुंबई के हर विकास के लिए हम लोग देने वाले हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आने वाले पाँच साल में आदरणीय देवेंद्र जी फडणवीस साहब जो मुख्यमंत्री है और थे और बनेंगे, उनके मार्गदर्शन में नवी मुंबई का एक अच्छा विकास होगा, ऐसा मेरा विश्वास है।
महाराष्ट्र सरकार ने, देवेंद्र फडणवीस ने अपने मैनिफेस्टो में दिया है कि पाँच सालों में पाँच करोड़ वो रोजगार देंगे। आपको क्या लगता है कि आपकी तरफ से नवी मुंबई में युवाओं के लिए, महिलाओं के लिए क्या नया कुछ करने वाले हैं?
देखिए, नवी मुंबई में आज से नहीं 10 सालों से एसएससी मॉक एग्ज़ाम्स हो, स्पोर्ट्स के कार्यक्रमों का आयोजन हो, इन्वायरमेंट के लिए ट्री प्लांटेशन ड्राइव हो, जॉब एसेस सेंटर हो, ऐसे काफ़ी सारे कार्यक्रम आदरणीय नाइक साहब और मेरे माध्यम से किए गए। और नवी मुंबई का पोटेंशियल काफ़ी बड़ा है, काफ़ी बड़ी पैमाने पे आईटी कंपनीज नवी मुंबई में आ रही है, लेकिन उसमें क्रिएट होने वाले जॉब्स के लिए नवी मुंबई के लोगों को काबिल बनाना, उनको जॉब्स तक पहुंचाना, उनको अवेयर करना, उनको ट्रेन करना, ये सबसे बड़ी चुनौती है। और इस चुनौती को सामने नज़र हम लोग देखते हुए एक अच्छे प्रयास आने वाले समय में किए जाएंगे और नवी मुंबई के लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलने के लिए जो भी आवश्यक चीज़ें हैं वो निश्चित रूप से की जाएंगी।
जनता ने आपको इतना समर्थन दिया है, दस साल तक यहाँ के विधायक आपको रहा, आप इस बार जनता से क्या अपील करना चाहेंगे?
देखिए, मैं जनता से यही कहूँगा कि नवी मुंबई के अच्छे भविष्य के लिए, अपने बच्चों के अच्छे एजुकेशन के लिए, अच्छे हेल्थ के लिए, अच्छे इन्वायरमेंट के लिए, हमारे शहर के प्रोग्रेस के लिए अच्छे कैंडिडेट को आप चुन के दीजिए, अच्छे पार्टी के लिए आप वोट करिए।
कैमरा पर्सन मूसा के साथ Anjali Chaubey, TV one India, Navi Mumbai.